रेशन शॉप के सामने जो क्यूज दिखते हैं उसमें कौन सी इज़त है और जो माल मिल रहा है उसमें कौन सी इज़त है क्यालरीज के बराबर इंसान की और अवरत मर्द और बच्चों की ताकित के बराबर उनको क्या वो चीज मिल रहे हैं हमको अभी भी पता चलता है कि श्रीव वहां पर राइस दिया जाता है उनकी न्यूटिशिंप उनको दाल चाहिए उनको दूद चाहिए बच्चा बच्चा वहां पर दूद नहीं पीता है और दूद नहीं पीत लिए उनको बादम चाहिए तो ये food security shops, ration shop से पहली बात तो choose बंद होना चाहिए कि क्यों आड़तों ने घर प्रिसके अपनी काम चोड़ के वहां कर क्यूज रहना चाहिए तो रेशन शॉप से बराबर हर FSC card holder को ये सभी चीज मिलना चाहिए जो कि nutrition के दाएरे में आते हैं SMS के जरीए और WhatsApp के जरीए हर किसी को बराबर message पहुंचा जाएंगा और families को वैसे choose में करना नहीं पड़ेगा mask, milk और बादम ऐसे चीजों और डालों को बराबर food restoration cards के जरीए से बंदोगस करने का पूरा पूरा provision किया जाएगा